हेलो दोस्तों, Anjana lall study में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं जिस टॉपिक पर बताने जा रही हूँ वो है मातृभाषा, राजभाषा और राष्ट्रभाषा। आज हम सीखेंगे मातृभाषा किसे कहते हैं, राजभाषा और राष्ट्रभाषा का क्या मतलब है। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट एंड शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना कभी नहीं भूलिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और जानते हैं मातृभाषा किसे कहते हैं, राजभाषा और राष्ट्रभाषा में क्या अंतर है। सबसे पहले जानते हैं मातृभाषा। जो भाषा बच्चा अपने घर में रहकर अपने माता-पिता व परिवार से सीखता है उसे हम मातृभाषा कहते हैं। जन्म लेने के बाद बच्चा अपने परिवार में रहता है, अपने माता-पिता के साथ रहता है और उसके माता-पिता घर में जो बातें करते हैं, जिस भाषा में बातें करते हैं, उस भाषा को वो सबसे पहले सीखता है और इसलिए उसे मातृभाषा कहा जाता है। जैसे यदि किसी का जन्म हिंदू परिवार में हुआ है तो उसकी मातृभाषा हिंदी होगी और किसी का जन्म यदि पंजाबी परिवार में हुआ है तो उसकी मातृभाषा पंजाबी होगी। तो आगे हम अब जानते हैं राष्ट्रभाषा के बारे में। राष्ट्रभाषा किसे कहते हैं? देश में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा को राष्ट्रभाषा कहा जाता है। राष्ट्र की भाषा, इमोशन की भाषा, कल्चर की भाषा, भावनाओं की भाषा, ये सभी राष्ट्रभाषा कहलाई जाती है। कोई भी राष्ट्रभाषा अपने देश की संस्कृति और जन भावनाओं से गहराई तक जुड़ी होती है। यह स्वाभाविक और जनसाधारण की भाषा होती है। अधिकांश लोग इसे बोलते हैं। भारत में लगभग सत्तर करोड़ भारतीयों द्वारा हिंदी बोली जाती है। हिंदी संपर्क भाषा के रूप में लगभग पूरे देश में बोली व समझी जाती है, इसलिए हिंदी को भारत की राष्ट्रभाषा कहा जाता है। अब हम आते हैं राजभाषा। राजभाषा किसे कहते हैं? संविधान द्वारा स्वीकृत सरकारी कामकाज में प्रयोग की जाने वाली भाषा राजभाषा कहलाती है। यह औपचारिक होती है, नियम में बंधी हुई भाषा होती है।
हिंदी हमारे देश भारत की राजभाषा है। हिंदी को चौदह सितंबर सन उन्नीस सौ उनचास को अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस के अंतर्गत राजभाषा का दर्जा दिया गया था। चूँकि भारत बहुभाषी देश है, इसे देखते हुए यहाँ सुविधा के अनुसार राज्यों को अंग्रेजी या फिर वहाँ की मातृभाषा में कार्य करने की अनुमति भी दी गई है। राजभाषा को सीखनी पड़ती है, इसे सीखी जाती है। दोस्तों, आशा है आपको अच्छी जानकारी मिली होगी और वीडियो पसंद आया होगा, तो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।